हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री का एमसीक्यू सीरीज का लेक्चर नंबर पाँच। इससे पहले चार लेक्चर एमसीक्यू सीरीज के आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, जो एमसीक्यू सीरीज की प्लेलिस्ट है, और ये पूरी प्लेलिस्ट क्वेश्चन सीरीज की प्लेलिस्ट की तरह ही ओरिएंटेड है हंड्रेड परसेंट बोर्ड एग्जाम के लिए। तो ये सीरीज जो चल रही है एमसीक्यू सीरीज, ये बोर्ड एग्जाम के लिए ही चलाई गई है और इसमें से हर एक लेक्चर में कम से कम दो या तीन क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में जरूर मिलेंगे। मतलब जो भी लेक्चर है वन शॉट जितने भी लेक्चर होंगे, दस लेक्चर होंगे, जैसा कि एनसीईआरटी के न्यू सिलेबस में दस यूनिट हैं, तो उनमें से हर एक लेक्चर में से दो या तीन क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में जरूर मिलेंगे। इसी सीरीज में आज हमारे पास लेक्चर नंबर फाइव है और हमारे चैप्टर का नाम है upsahsanyojak yogik, जिसे आप कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स भी कहते हो। और ये एक वन शॉट लेक्चर है। इस एक ही लेक्चर में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर के एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं या फिर न्यूमेरिकल्स हैं या फिर वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है, उन सबको एमसीक्यू के फॉर्म में कन्वर्ट करके रखा हुआ है और इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे लिए गए हैं। इसलिए हर एक क्वेश्चन को आप ध्यान से देखोगे, पहली बात। दूसरी बात यह है कि आप अपनी रफ नोटबुक अपने पास रखना, उसमें आंसर अपने जो हैं वो लिखते रहना। जो आंसर आपका सही हुआ है उस पर राइट का निशान लगाओ, जो गलत हुआ है उस पर गलत का निशान लगाओ। और जब आपका लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद में आप मुझे बताओगे कि आपके कितने क्वेश्चन बिल्कुल सही हुए हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। चलो देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जलीय विलयन में Fe आयन का परीक्षण नहीं देगा? भाई Fe आयन का परीक्षण देखो K three F E C F six है, K three F E F six में Fe आयन ब्रैकेट के बाहर नहीं है, यानी आयनिक मंडल में नहीं है, इसलिए ये तो Fe आयन का परीक्षण दे नहीं सकता। पर ये तो एक डबल साल्ट है, द्विक लवण। द्विक लवण में तो आपको K पॉजिटिव आयन का भी टेस्ट मिलेगा, सल्फेट आयन का भी टेस्ट मिलेगा, Fe डबल पॉजिटिव आयन का भी टेस्ट मिलेगा, या Fe ट्रिपल पॉजिटिव आयन का भी टेस्ट मिलेगा। यानी Fe आयनों का टेस्ट इसमें आपको परीक्षण देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये कोई upsahsanyojak yogik नहीं है, ये एक द्विक लवण है। इसमें आपको पोटेशियम आयन, Fe आयन और सल्फेट आयन का तीनों का टेस्ट आपको मिलेगा। सी में देखो Fe अंदर भी है और बाहर भी है, इसका मतलब बाहर वाले जो Fe के आयन होंगे वे तो आयनिक मंडल में उपस्थित हैं और वे तो सरल आयन के रूप में हमें प्राप्त होंगे, तो यहाँ से तो हमें Fe आयन का टेस्ट मिल जाएगा। और ये है अमोनियम सल्फेट फेरस सल्फेट, जिसे आप कहते हो फेरस अमोनियम सल्फेट। तो फेरस अमोनियम सल्फेट में भी एक द्विक लवण होने के कारण आपको Fe आयनों का टेस्ट देखने को मिल जाएगा। तो इन चारों ऑप्शन में से ऐसा कौन सा यौगिक है जिसके जलीय विलयन में आपको Fe आयन का टेस्ट देखने को नहीं मिलेगा, वो है ऑप्शन ए। ठीक है, K three F E F six, इसमें एफ ई ब्रैकेट के अंदर है यानी उपसह संयोजक मंडल में है, और जो भी आयन बनेंगे तीन तो बनेंगे के पॉजिटिव आयन और एक बनेगा F E F six triple negative ion, तो एफ ई आयन नहीं बनेगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था ये। चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के बोर्ड एग्जाम के हैं, ध्यान से समझना हर एक क्वेश्चन को। और मैं बार-बार आपको बता रहा हूं कि हर एक लेक्चर में से दो या तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर फंसेंगे, पक्की बात है एमसीक्यू सीरीज के। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा आयन उपसह संयोजक यौगिक नहीं बनाता है? भाई उपसह संयोजक यौगिक बनाने के लिए धातु आयन के अंदर एक खासियत होनी चाहिए कि वो जो धातु आयन है उसके पास क्या होने चाहिए, वेकेंट डी ऑर्बिटल्स, खाली डी कक्षक उपलब्ध होने चाहिए। अब इनमें से यदि आप इन तीनों को देखते हो तो ये मोस्टली डी ब्लॉक तत्व हैं और इनके पास खाली डी कक्षक उपलब्ध हैं, तो ये तीनों बना सकते हैं उपसहसंयोजक यौगिक। पर आपका जो Na पॉजिटिव आयन है इसके पास खाली डी कक्षक उपलब्ध नहीं है, वेकेंट डी ऑर्बिटल्स अवेलेबल नहीं है, इसलिए Na पॉजिटिव आयन उपसह संयोजक यौगिक नहीं बना सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर उपसह संयोजक यौगिक बनाने के लिए धातु परमाणु के पास खाली डी कक्षकों की उपलब्धता की आवश्यकता क्यों होती है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारा धातु परमाणु है उसके पास यदि खाली कक्षक होंगे तभी तो जो उसके चारों तरफ जो लिगेंड्स अटैच हैं उन लिगेंड्स, हर एक लिगेंड क्या करता है, lone pair of electron donate करता है केंद्रीय धातु परमाणु को। तो केंद्रीय धातु परमाणु के पास खाली कक्षक भी तो होने चाहिए उस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपने पास रखने के लिए। तो Na पॉजिटिव आयन के पास खाली डी कक्षक उपलब्ध नहीं है, इसलिए वो लिगेंड्स द्वारा दिए गए लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अपने पास नहीं रख सकता, इसलिए Na पॉजिटिव आयन कभी भी उपसहसंयोजक यौगिक नहीं बनाता है। तो इसका सही आंसर है ए। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन देखो, बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा लिगेंड कीलेट बनाता है? भाई कीलेट हमेशा कम से कम कीलेट बनाने के लिए बाइडेंटेट लिगेंड की आवश्यकता होती है। बाइडेंटेट लिगेंड का मतलब जिसकी दंतुकता दो हो, जो कम से कम दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन केंद्रीय धातु परमाणु को दे सके, ठीक है। और इसमें से बाइडेंटेट लिगेंड है ऑक्सिलेट। कौन सा है? ऑक्सिलेट। ऑक्सिलेट जो है कैसा होता है? C double O negative single bond C double O negative. तो ओ दो बना सकता है उपसह संयोजक बंध केंद्रीय धातु परमाणु या केंद्रीय धातु आयन के साथ, इसलिए यहाँ ऑक्सिलेट आयन ही ऐसा है जिसे आप सी टू ओ फोर कहते हो ना, C two O four two negative, ये होता है ऑक्सिलेट आयन। इसे चाहे ऐसे लिख दो चाहे ऐसे लिख दो। तो ऑक्सिलेट आयन ही केंद्रीय धातु परमाणु के साथ क्या कर सकता है, एक चक्रीय संरचना का निर्माण कर सकता है, और इस तरह बनने वाली चक्रीय संरचना को ही हम कीलेट कहते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा लिगेंड कीलेट बनाता है? Oxalate, C two O four double negative.
ठीक है बेटे, तो इसका सही आंसर बी है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ध्यान से समझते रहना हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल। मैं बार बार कहता हूं कि इस वाले लेक्चर में से दो या तीन क्वेश्चन आपके board exams में जरूर आएंगे, पक्की बात है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। देखो फोर्थ है C O E N whole twice C L two C L में सी ओ की समन्वय संख्या है। देखो बेटे ये केंद्रीय धातु परमाणु है कोबाल्ट, इथाइलिन डाइअमीन, हर एक इथाइलिन डाइअमीन दो बॉन्ड बनाता है क्योंकि बाइडेंटेट लिगेंड है, तो ये कितने बॉन्ड बनाएगा, ये बॉन्ड बनाएगा, दो बॉन्ड बनाता है और दो हैं इथाइलिन डाइअमीन प्लस दो हैं हमारे पास Cl और दोनों Cl एक एक बॉन्ड बनाएंगे, तो कितने हो गए, दो दूनी चार और दो छह। तो इसका मतलब यहाँ C O E N whole twice C L two और ब्रैकेट के बाहर सी एल में सी ओ की समन्वय संख्या, इसके ऊपर टोटल छह बनेंगे कोऑर्डिनेट बॉन्ड, तो इसकी समन्वय संख्या कितनी होगी, छह होगी, यानी डी उत्तर हमारा बिल्कुल सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, पांचवा क्वेश्चन देखो, सही उत्तर बताओ क्या है पांचवे का। K four F E C N six में एफ ई की समन्वय संख्या है, ये सिक्स यहां होना चाहिए था बेटे, गलती से प्रिंट हो गया इधर, आपको पता ही है इस एग्जांपल को आप बार बार पढ़ते हो। K four F E C N six में एफ ई की समन्वय संख्या, ये सिक्स होना चाहिए था यहाँ, यहाँ। तो आपको पता है कि एफ ई के चारों तरफ छह मोनोडेंटेट साइनाइडो लिगेंड जुड़े हुए हैं और छह लिगेंड जुड़े हुए हैं तो छह ही कोऑर्डिनेट बॉन्ड एफ ई के ऊपर बन रहे होंगे, और छह बॉन्ड बन रहे होंगे तो इसका मतलब पक्की बात है कि एफ ई का कोऑर्डिनेशन नंबर या समन्वय संख्या कितनी हो जाएगी, छह। तो ऑप्शन सी सही है। ठीक है, नेक्स्ट, इसकी तो संरचना भी आपने बना रखी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो सातवां, C O N S three whole five C L और ब्रैकेट के बाहर सी एल टू में सी ओ की ऑक्सीकरण अवस्था है, इसकी ऑक्सीकरण अवस्था बतानी है हमें। इसकी ऑक्सीकरण अवस्था केंद्रीय धातु परमाणु की हमने एक्स मान ली, प्लस पांच एन एस थ्री है, एन एस थ्री की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, जीरो, एक सी एल है, सी एल की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, माइनस वन, और दो सी एल बाहर हैं, इन दोनों की भी कितनी होगी, minus one is equal to zero. बताओ निकाल लोगे क्या, तो ये हो जाएगा एक्स, इसे तो लिखने की जरूरत ही नहीं, जीरो हो गया, माइनस की एक और माइनस की दो माइनस की तीन इज इक्वल टू जीरो। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का तीन उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का तीन। तो यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर आया प्लस थ्री, यानी ऑप्शन सी सही है हमारा, ऑप्शन सी। ठीक है बेटे, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते रहना कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। अगला क्वेश्चन है सातवां question, N I C N whole four minus two में निकल की ऑक्सीकरण अवस्था है, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट बताना है। एक्स मान लिया हमने, चार है साइनाइड, माइनस वन वाले is equal to total ion के ऊपर जितना भी आवेश होता है वो कुल ऑक्सीकरण संख्या के बराबर होता है। तो ये हो जाएगा x plus minus minus four is equal to minus की टू, तो x is equal to क्या हो जाएगा माइनस का टू और माइनस का फोर उधर आगे प्लस का फोर हो गया, तो x is equal to कितना हो गया प्लस का टू। तो प्लस टू देखो कौन सा आंसर है, प्लस टू ये रहा। ऑक्सीडेशन नंबर क्या है इसकी, दो या प्लस टू कह सकते हैं, ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आठवां क्वेश्चन, देखो ध्यान से क्या है। आठवां क्वेश्चन है X S O four N S three whole five C L में एक्स की उपसह संयोजक संख्या तथा ऑक्सीकरण संख्या है। हमें इसकी उपसह संयोजक संख्या भी बतानी है और ऑक्सीकरण संख्या भी। अब देखो आप जब देखोगे सल्फेट को, सल्फेट तो एक बॉन्ड बनाता है, ठीक है। उसके बाद N S three whole five, N S three भी एक ही बॉन्ड बनाते हैं, तो पाँच बॉन्ड ये हो गए, तो टोटल छह बॉन्ड बने। तो इसका मतलब ये है कि उपसह संयोजक संख्या तो हुई छह, ठीक है, कोऑर्डिनेशन नंबर तो इसका छह हुआ। अब आपको ऑक्सीकरण संख्या भी बतानी है। ऑक्सीकरण संख्या x की ऑक्सीकरण संख्या हमने x मान ली, प्लस सल्फेट की कितनी होती है माइनस टू, एस ओ फोर के ऊपर दो इकाई ऋणावेश होता है ना, और पाँच हैं N S three, N S three मुक्त अवस्था में रह सकता है, उदासीन है तो इसकी ऑक्सीकरण संख्या जीरो है, और एक ब्रैकेट के बाहर सी एल भी है, देखो इसकी ऑक्सीकरण संख्या होती है minus one is equal to के बाद हम रखेंगे जीरो, तो ये हो जाएगा x माइनस टू, इसे तो लिखना ही नहीं है, minus one is equal to zero, तो ये हो जाएगा x माइनस के तीन इज इक्वल टू जीरो, तो x is equal to हो जाएगा प्लस के थ्री, तो प्लस थ्री है इसका ऑक्सीडेशन नंबर। तो छः और तीन वाला ऑप्शन देख लो कौन सा है, छः और तीन वाला ऑप्शन देख लो कौन सा है, ये रहा छः तथा तीन, तो ऑप्शन सी सही है हमारा। कौन सा ऑप्शन सही है, सी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन्थ क्वेश्चन में कहा गया है E E N whole twice C two O four, oxalate है ये, ऑक्सिलेटो एनओ टू में तत्व ई की उपसह संयोजन संख्या एवं ऑक्सीकरण संख्या, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर बताना है। भाई ये बनाता है दो बॉन्ड, इथाइलिन डाइअमीन दो बॉन्ड बनाता है और ये संख्या में भी दो ही हैं, plus C two O four oxalate, oxalate बनाता है एक बॉन्ड, ठीक है, ऑक्सिलेट क्या बनाता है एक बॉन्ड। ऑक्सिलेट तो ऐसा होता है C double O negative, C double O negative, तो दो बॉन्ड बनाता है तो, तो यहाँ हम दो लिखेंगे, एक ऑक्सिलेट है जो दो बॉन्ड बनाएगा, तो ये हुए दो दूनी चार और दो छह, इसका मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर तो आया छह, ठीक है। अब देखेंगे ऑक्सीडेशन नंबर कितना आएगा इसका, ई का ऑक्सीडेशन नंबर हमने एक्स मान लिया, दो हैं इथाइलिन डाइअमीन जीरो, एक है ऑक्सीलेटो माइनस टू और एक है NO two minus one is equal to zero. इसे लिखने की जरूरत नहीं है, x प्लस माइनस माइनस एक दूनी दो प्लस माइनस माइनस एक, ये हो जाएगा x minus three is equal to zero, तो x इज इक्वल टू हो जाएगा प्लस का थ्री। तो हमारा आंसर होना चाहिए छः और प्लस थ्री। देखो कौन सा ऑप्शन है, छः और प्लस थ्री, ये रहा ऑप्शन बी, छः और प्लस थ्री। ठीक है, छः या तीन कह दो एक ही बात है, प्लस थ्री कह दो या थ्री कह दो एक ही बात है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर टेन, दसवां क्वेश्चन है K three C R C two O four whole thrice में सी आर की उपसह संयोजन संख्या और ऑक्सीकरण संख्या, इसमें भी वही बात पूछी है। इसका कोऑर्डिनेशन नंबर तीन और ये दो बनाता है ना, दो बॉन्ड बनाता है और तीन है, छह, कोऑर्डिनेशन नंबर तो छह होगा, कॉमा, और ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा इसका, एक्स मान लो, तीन है इसके पास ऑक्सीलेट आयन माइनस टू वाले और एक ये भी तो है, तीन पोटेशियम भी तो है प्लस वन वाले, इज इक्वल टू जीरो। तो ये हो जाएगा x plus minus minus three plus तीन इकम तीन इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, तीन दूनी छः, ये छः हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x minus three is equal to zero, तो x इज इक्वल टू हो जाएगा प्लस का थ्री। ठीक है, छः और तीन, छः और तीन वाला ऑप्शन देख लो आप, छः और तीन, छः और प्लस थ्री, यहाँ तो प्लस लिख दिया इन्होंने, ये है सही आंसर। ठीक है, सी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलो क्वेश्चन नंबर अलेवन, ग्यारहवां क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में असमरूप यानी हेटेरोलेप्टिक संकुल है। हेटेरोलेप्टिक संकुल उसे कहते हैं जिसमें सारे के सारे लिगेंड्स एक जैसे ना हों। यदि सारे लिगेंड्स एक जैसे हैं, केंद्रीय धातु परमाणु के ऊपर जो अटैच हैं सारे लिगेंड्स एक जैसे हैं तो होमोलेप्टिक, और सारे लिगेंड्स एक जैसे नहीं है तो हेटेरोलेप्टिक। अब यहाँ देखो, यहाँ छह के छह लिगेंड एक जैसे हैं, यहाँ दो तरह के लिगेंड हैं, पांच तो हैं एमीन और एक है सल्फेट, यहाँ चारों एक जैसे हैं और यहाँ भी छह के छह एक जैसे, तो अलग अलग तरह के इसमें है, तो ऑप्शन बी सही है। बाकी ऑप्शन ए, सी और डी होमोलेप्टिक संकुल हैं, ठीक है, और ऑप्शन बी है आपका हेटेरोलेप्टिक संकुल। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, होमोलेप्टिक और हेटेरोलेप्टिक। जब सारे लिगेंड्स एक ही तरह के होते हैं तो होमोलेप्टिक, और सारे लिगेंड्स एक जैसे नहीं होते हैं तो हेटेरोलेप्टिक। बारहवां question, C R N S three whole four C L two N O three का नाम है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन, देखो इसका नाम होगा tetra amino dichlorido chromium third nitrate. भाई टेट्रा एमिनो, टेट्रा एमिनो यहाँ भी है और यहाँ भी है।
यहाँ तो टेट्रा एमाइन है, ये तो गलत है, दो जगह है, टेट्रा एमिनो डाई क्लोराइडो, ये रहा डाई क्लोराइडो, यहाँ तो खाली क्लोराइडो है ना, डाई क्लोराइडो हमें चाहिए था। क्रोमियम है, ऑक्सीडेशन नंबर इसका होगा, ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा इसका, एक तो एन ओ थ्री है, दो सी एल है, तो माइनस वन और माइनस टू और माइनस वन, माइनस थ्री को कैंसिल करने के लिए plus three. Third nitrate, tetra amino dichlorido chromium third nitrate है क्या कहीं third nitrate, tetra amine amine ठीक है, डाईक्लोराइडो क्रोमियम थर्ड नाइट्रेट यही सही है, tetra amine dichlorido chromium third nitrate, ठीक है, बिल्कुल सही है ये डी, तो इसका सही उत्तर डी है, ठीक है। Tetra amine dichlorido chromium third nitrate, बिल्कुल सही। नेक्स्ट, एन एच थ्री का नाम एमीन होता है ना, अब आप कहोगे सर एमीनो क्यों नहीं होता, ओ तो नाम लगता है ऋणायनिक लिगेंड्स के बाद, जो नेगेटिव लिगेंड्स होते हैं ना, जैसे क्लोराइडो, ऑक्साइडो, ऑक्सिलेटो, जो ऋणावेशित लिगेंड्स होते हैं उनके बाद में ओ लगता है, और जो धनावेशित होते हैं उनके बाद में ईएम लगता है, और जो उदासीन लिगेंड्स होते हैं उनमें तो सामान्य नाम लिखा जाता है जैसे एमीन। नेक्स्ट तेरहवा क्वेश्चन, तेरहवा क्वेश्चन है K three N I C N four का आईयूपीएसी नाम, पोटेशियम टेट्रासाइनो निकिल चार, निकिल सेकंड, ये होगा इसका नाम, पोटेशियम टेट्रासाइनो निकिल सेकंड, ठीक है, पोटेशियम टेट्रासाइनो निकिलेट सेकंड, हाँ निकिलेट, क्योंकि ऋणा ऋणावेशित संकुल में केंद्रीय धातु परमाणु का नाम लिखते समय बाद में एट आता है, potassium tetracyano nickelate second, potassium tetracyano nickelate third नहीं सेकंड होगा, क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन नंबर माइनस वन है, इसका प्लस वन है, तो माइनस के चार और प्लस के दो, तो माइनस के दो बचेंगे, माइनस के दो को कैंसिल करने के लिए एन आई का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस दो होगा, तो इसका तेरहवें का सही उत्तर है ए, ठीक है बेटे। जो ऋण आए, देखो इसमें हमने निकिल नहीं लिखा है, इसमें निकिल नहीं लिखा, हमने निकिलेट लिखा। निकिलेट इसलिए लिखा क्योंकि जो हमारा ब्रैकेट बाद में है ना, ऋणावेशित संकुल है, और ऋणावेशित संकुल में केंद्रीय धातु परमाणु का नाम लिखते समय हम क्या करते हैं, बाद में एट लगाते हैं। यदि ब्रैकेट आता पहले फिर तो हम इसका नाम निकिल ही लिखते, पर इसका नाम निकिलेट ही लिखा जाएगा क्योंकि ये ऋणावेशित संकुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन क्वेश्चन में कहा है K three C O N O two whole six का आईयूपीएसी नाम, potassium hexa nitro cobaltate माइनस छः प्लस तीन, तो माइनस के तीन को कैंसिल करने के लिए प्लस का तीन। Potassium hexa nitro cobaltate third, potassium hexa nitro cobaltate third. देखो पोटेशियम ये तो नहीं है सही, ये भी सही नहीं है। पोटेशियम हेक्सा नाइट्रो कोबाल्ट नहीं, कोबाल्टेट आएगा। Potassium hexa nitro cobaltate third, ये बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन, ऑप्शन डी सही है इसमें, potassium hexa nitro cobaltate third. Next अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। फिफ्टीन में कहा है N I N S three whole four N I C L four का आई यू पी ए सी नाम। इसका ये एक ब्रैकेट एक्स्ट्रा लग गया, ये कुछ नहीं है। इसका आई यू पी ए सी नाम बताना है, इसका आई यू पी ए सी नाम बताना है तो ये हो जाएगा tetra amine nickel, tetra, tetra amine nickel और ऑक्सीडेशन नंबर, और टेट्रा क्लोराइडो निकिल, टेट्रा क्लोराइडो निकिल और ऑक्सीडेशन नंबर। अब ऑक्सीडेशन नंबर देखो यहाँ, इसके ऊपर तो जीरो होता है ऑक्सीडेशन नंबर, इसके ऊपर होता है माइनस का वन, तो ये माइनस के चार हो जाएँगे। माइनस के चार को खत्म करने के लिए इस निकिल और इस निकिल को मिलाकर प्लस के चार होना पड़ेगा, तो यानी दो तो ऑक्सीडेशन नंबर इसका दो और दो ही दो इसका, तो सही नाम होगा tetra amino, tetra amine nickel second और टेट्रा क्लोराइडो निकिल सेकंड। अब देख लो कौन सा ऑप्शन है, टेट्रा एमीन निकिल सेकंड और टेट्रा, देखो टेट्रा एमीन निकिल सेकंड और टेट्रा क्लोराइडो निकिल निकिलेट सेकंड। पहले वाले में निकिल कहा क्योंकि पहला ब्रैकेट धनायनिक संकुल है और बाद वाला ऋणायनिक है, इसे निकिल कहा, इसे निकिलेट। टेट्रा एमीन निकिल सेकंड और टेट्रा क्लोराइडो निकिलेट, पता चल गया ना एट क्यों लगा, सेकंड, तो सही ऑप्शन है सी हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, iron third hexacyanoferrate third का रासायनिक सूत्र है। आयरन थर्ड, अब इसे यहाँ लिखना नहीं चाहिए था ब्रैकेट में, पर इन्होंने इसका ऑक्सीडेशन नंबर दे दिया। Iron third hexacyanoferrate third, hexacyanoferrate, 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 ये तो सारा हेक्सासाइनोफेरेट ही लग रहा हमें, पर इन्होंने साथ में कहा है आयरन थर्ड, यानी ऑक्सीडेशन नंबर थर्ड दिखाना है हमें। अब देखो यहाँ ध्यान से देखो कि इसके पास माइनस वन होता है ऑक्सीकरण संख्या, तो माइनस वन है तो माइनस की छः, माइनस की छः को खत्म करने के लिए प्लस की छः चाहिए, तो प्लस का तीन इसका ऑक्सीडेशन नंबर होगा और प्लस का तीन इसका होगा, तो सही उत्तर हमारा ए ही है इसमें। ठीक है, चलो नेक्स्ट।
भाई प्लस टू और प्लस थ्री दो तरह का ऑक्सीडेशन नंबर दिखाता है ना iron, ferrous chloride, ferric chloride. Next question number 17, C O N S three whole five C L और ब्रैकेट के बाहर सी एल टू विलयन में कुल कितने आयन होंगे? एक तो ये बनेगा धनायन, दो इकाई इसके ऊपर धनावेश होगा, और दो बनेंगे ऋणायन टू सी एल नेगेटिव। तो एक तो जटिल आयन बना और दो बने सरल आयन, दो और एक तीन आयन होंगे टोटल। तो सही उत्तर क्या होगा? तीन आयन, ऑप्शन ए। आपको पता है ना तीन आयनों में ही तो टूटेगा, एक तो ये बनेगा दो इकाई धनावेश वाला और दो ये बनेंगे एक एक इकाई ऋणावेश वाले। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 18। अठारहवें क्वेश्चन में कहा गया है C O N S three whole five B R S O four एवं C O N S three whole five S O four B R के मध्य पाई जाने वाली समावयवता। अब आप इसमें देखो, इसमें एस ओ फोर बाहर है, इसमें एस ओ फोर अंदर है, इसमें बी आर अंदर है, इसमें बी आर बाहर है, यानी आयन बदल रहे हैं। इसमें सल्फेट आयन आपको मिलेगा जब ये टूटेगा आयनों में, और इसमें मिलेगा ब्रोमाइड आयन। तो जब आयन अलग-अलग तरह के प्राप्त होते हों तो उसे कहते हैं हम आयनन समावयवता। तो आयनन समावयवता हमें यहाँ देखने को मिलेगी, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन सा आयन समा आयनन समावयवता प्रदर्शित करता है? आयनन समावयवता, भाई आयनन समावयवता कौन प्रदर्शित करेगा? जिसमें आयन अलग-अलग तरह के आपको प्राप्त हो सकते हैं। देखो इसमें आपके पास एस ओ फोर है और बी आर है, है तो ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, कभी ये निकल सकता है बाहर, कभी एस ओ फोर निकल सकता है बाहर। तो यहाँ आपको आयनन समावयवता देखने को मिलेगी, जबकि यहाँ ऐसा नहीं होगा, ना ही यहाँ होगा। यहाँ दो तरह के ऋणायन है ना, एक बाहर है एक अंदर है, इनकी अदला बदली हो सकती है। इसमें तो सब कुछ ही अंदर है, ये भी पूरा बड़े ब्रैकेट के अंदर है, ये भी बड़े ब्रैकेट के अंदर, इसमें तो कोई चेंज हो नहीं सकता इस तरीके से। आयनन समावयवता इसमें देखने को मिलेगी आपको ऑप्शन बी में, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, बीसवां क्वेश्चन देखो। बीसवें क्वेश्चन में कहा है C O N S three whole five C L two N O two तथा C O N S three whole four C L N O two whole C L N O two और बाहर सी एल हैं, कैसे समावयवी हैं? देखो इसमें तो एन ओ टू बाहर है, इसमें सी एल बाहर है, इसमें सी एल दोनों अंदर थे, इसमें एक सी एल और एक एन ओ टू अंदर है, तो बाहर एन ओ टू है और यहाँ अंदर चला गया। तो जब आयनों की अदला बदली होती है ना बाहर और अंदर की तरफ, तो उसे ही तो कहते हैं आयनन समावयवता। तो ये दोनों एक दूसरे के आयनन समावयवी हैं। इसके टूटने से हमें जो आयन प्राप्त होंगे उसके टूटने से वे आयन प्राप्त नहीं होंगे, बदल जाएँगे, हालाँकि दोनों के अणुसूत्र एक जैसे हैं।
ठीक है बेटे, तो सही उत्तर डी है बीसवें का। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, इक्कीसवां क्वेश्चन। इक्कीसवें क्वेश्चन में कहा है निम्नलिखित में से कौन सा लिगेंड बंधन समावयवता दर्शाता है? भाई बंधन समावयवता उसे कहते हैं जब कोई आपके पास एक ऐसा एम्बीडेंटेट लिगेंड हो। एम्बीडेंटेट उसे कहते हैं जिसके पास दो दाता परमाणु होते हैं, पर वो दोनों दाता परमाणुओं में से कोई सा एक दाता परमाणु एक बार प्रयोग करता है अपना, कभी किसी दाता परमाणु का इस्तेमाल कर लिया, कभी किसी का कर लिया। तो इनमें से आपको देखना है कि ये जितने भी लिगेंड्स हैं इनमें से कौन सा ऐसा लिगेंड है जो उभयदंतुक है, यानी एम्बीडेंटेट है, और वो है NO2। आपको इसके दो नाम बताए थे, एक बार दाता परमाणु इसमें क्या हो सकता है ऑक्सीजन, और एक बार दाता परमाणु हो सकता है नाइट्रोजन। तो एक बार तो इसका नाम नाइट्रो होगा, एक बार होगा नाइट्राइटो। ठीक है, तो सही उत्तर क्या है सी। सही उत्तर इसका क्या है सी। बाकी कोई एम्बीडेंटेट लिगेंड नहीं है। नेक्स्ट, एम्बीडेंटेट लिगेंड आपको पता है उभयदंतुक लिगेंड उसे कहते हैं जिसके पास दो दाता परमाणु होते हैं, पर दोनों में से कोई से एक दाता परमाणु का ही वो प्रयोग करता है, कभी कोई से का कभी कोई से का, जिसकी वजह से दो तरह के उपसह संयोजक यौगिक बनते हैं, और वे दोनों उपसह संयोजक यौगिक कहे जाते हैं एक दूसरे के बंधन समावयवी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22। 22 में कहा है C R N S three whole five N O two C L two द्वारा दर्शाई जाने वाली समावयवता है। अब देखो इसमें लिगेंड को देख लो ध्यान से, एन ओ टू है। अब एन ओ टू कभी तो ओ से जुड़ेगा, यानी ओ की सहायता से जुड़ेगा क्रोमियम के साथ, और कभी एन की सहायता से जुड़ेगा। तो यदि वो एक बार ओ की सहायता से जुड़ रहा और एक बार एन की सहायता से जुड़ रहा, तो दो तरह के आपको उपसह संयोजक यौगिक मिलेंगे, और दोनों उपसह संयोजक यौगिकों को आप कहोगे कि वे दोनों एक दूसरे के बंधन समावयवी हैं। ठीक है, और समावयवता, बंधन समावयवता आपको यहाँ देखने को मिलेगी इस NO2 के कारण। तो NO2 को ध्यान रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है पेपर में, कहाँ है NO2 ligand आया, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 देखो जरा, 23 दे रखा है C U N S three whole four P T C L four संकुल यौगिक के लिए कितने समावयवी संभव हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटे, बहुत इंपॉर्टेंट। अब इसे ध्यान से देख लेना भाई। ये आपके पास एक संकुल है C U N S three whole four P T C L four. पहले तो इसे ही लिख लेता हूं मैं, इसे तो समझा दूं जरा एक बार ध्यान से, बाकी तो आपने प्रैक्टिस कर ही रखी है, ध्यान से समझना बस बिल्कुल हर एक चीज को। इन्होंने दे रखा है C U N S three whole four और P T C L four. एक तो समावयवी यही हो गया अपने आप में, यहां मैं लिख देता हूं नंबर एक, पहला समावयवी तो यही हो गया। दूसरा कैसा हो सकता है, इसमें एन एस थ्री चार है ना, मैं इसमें एन एस थ्री अब कर दूंगा तीन। देखो C U NH3 तीन कर दिए और इधर से एक Cl ले लिया। अब आपने जब इधर एक Cl ले लिया तो Cl तो यहाँ तीन बचे होंगे और NH3 उधर से एक आ गया होगा, ठीक है, एक ये बन गया समावयवी। नंबर तीन देखो, अब मैं NH3 दो करूंगा, मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर में चेंज नहीं होना चाहिए। इसका कोऑर्डिनेशन नंबर चार है, इसका भी चार है, अब भी इसका कोऑर्डिनेशन नंबर चार है, तीन तो एमीन और एक क्लोराइडो। देखो Cu एमीन कर दिया हमने यहाँ, एमीन कर दिया हमने यहाँ दो, तो Cl भी एक एक्स्ट्रा लाना पड़ेगा उधर से। अब जब Cl इधर से चला गया तो अब यहाँ Cl दो हो गए और एमीन एक एक्स्ट्रा आ गया, क्योंकि उधर से एक एमीन और निकाल लिया हमने। कोऑर्डिनेशन नंबर पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, कोऑर्डिनेशन नंबर तो अब भी पीटी का कितना है, प्लेटिनम का चार ही है, क्योंकि चार लिगेंड्स ही अटैच हैं और चारों के चारों मोनोडेंटेट लिगेंड है। नंबर चार, अब मैं NH3 करूंगा एक, एक और निकाल दो यहाँ से। यदि आपने NH3 एक और निकाल दिया तो एक बचा, और Cl आपको एक एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा, Cl आगे तीन। और इसमें देखो जरा, इसमें क्या हुआ, Cl एक यहाँ से चला गया, NH3 यहाँ हो गए कितने, तीन, ठीक है। अब क्या हो सकता है, अब पांचवा ऐसा हो सकता है कि आप इस एक अकेले NH3 को भी निकाल लो, यहाँ आप Cl ही लेके आओ चारों कॉपर के साथ, और यहाँ प्लेटिनम के साथ लेके आओ चारों के चारों NH3, चारों के चारों NH3। अब इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं कर सकते। तो कितने तरह के बने हैं समावयवी, पांच तरह के बन गए, पांच तरह के बन गए, तो सही उत्तर हमारा सी है तेईसवें का। तेईसवें का सही उत्तर क्या है, सी। पांचों तरह के समावयवी मैंने आपको बना के दिखा दिया, यदि स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखो बेटे, क्वेश्चन नंबर 24। 24 क्वेश्चन में कहा गया है P T N S three whole twice C L two के ज्यामितीय समावयवियों की संख्या है, कितने प्रकार के ज्यामितीय समावयवी ये दिखा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24, तो ध्यान रखो कि इसमें ज्यामितीय समावयवी कितने तरह के, एक सिस ट्रांस इस तरह दिखा सकता है, दो तो लिगैंड यहाँ अटैच है, दो तो यहाँ अटैच है, तो इसका सही उत्तर होगा ए, ठीक है। ज्यामितीय समावयवता आपने सिस ट्रांस पढ़ी है ना, ठीक है, तो सिस ट्रांस समावयवता, ज्यामितीय समावयवता दो ही प्रकार की होती है, जब दो एक तरह के लिगैंड्स हों और दो एक तरह के हों। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 को ध्यान से देखेंगे सब। 25 में कहा गया है निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करता है। भाई आपको मैं एक बात बताता हूं, प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करने के कुछ क्राइटेरिया हैं। पहला क्राइटेरिया तो यह है कि यदि आपका केंद्रीय धातु परमाणु है ना, ये एम सेंट्रल मेटल एटम, और इसके पास ए बी टाइप के दो लिगेंड्स अटैच हैं और इसके पूरे के ऊपर कुछ धनावेश या ऋणावेश है, तो यदि इस तरह का आपको कहीं स्ट्रक्चर या फार्मूला दिखाई दे रहा ना, तो वो प्रकाशिक समावयवता दिखाता है, ठीक है। और या फिर ऐसा हो कि केंद्रीय धातु परमाणु आपके पास है और उसके ऊपर ए ए टाइप के, अब ए ए का मतलब बाइडेंटेट लिगेंड है एक, बाइडेंटेट, ए ए टाइप के तीन लिगेंड्स अटैच हो और आवेश कोई सा भी हो, धनावेश या ऋणावेश। या फिर ऐसा हो कि केंद्रीय धातु परमाणु है आपके पास और उसके ऊपर ए ए टाइप के यानी बाइडेंटेट लिगेंड अटैच हो दो और दो ही सिंपल लिगेंड अटैच हो, आवेश कुछ भी हो, धनावेश या ऋणावेश, तो वो भी दिखाता है कैसी समावयवता, प्रकाशिक समावयवता दिखाता है। या फिर ऐसा हो सकता है, ये सारी चीजें मैंने पढ़ा रखी हैं आपको, कोई केंद्रीय धातु परमाणु है उसके ऊपर ए ए बाइडेंटेट लिगेंड तो दो अटैच हो और मोनोडेंटेट लिगेंड दो अलग अलग तरह के अटैच हो, तो वो भी प्रकाशिक समावयवता दिखाता है, ठीक है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि केंद्रीय धातु परमाणु आपके पास है और उसके ऊपर एक तो हो कोई बाइडेंटेट लिगेंड अटैच, देखो यहाँ दो थे, एक और दो हो, चार हो, मतलब दो तो एक तरह के और दो एक तरह के मोनोडेंटेट या बाइडेंटेट लिगेंड अटैच हो। अब आपको देखना है इनमें से कोई सा कोई सा सूत्र इन्हें सेटिस्फाई कर रहा क्या किसी भी उसे, ठीक है। ढूंढो, पच्चीसवां क्वेश्चन है हमारा। जब आप पच्चीसवें क्वेश्चन में देखते हो तो यहाँ देखो ये तो एम है और ये बाइडेंटेट लिगेंड तीन अटैच हैं, ठीक है। देखो यहाँ इस वाले फार्मूले को देखो, केंद्रीय धातु परमाणु और बाइडेंटेट लिगेंड तीन अटैच हैं और आवेश है तीन इकाई ऋणावेश। तो यही सिर्फ ऐसा है जो इन सारे फार्मूलों में से एक फार्मूले को फुलफिल कर रहा है, तो यही प्रकाशिक समावयवता हमें दिखाएगा, बाकी कोई सा नहीं कर रहा। देखो ये छह मोनोडेंटेट लिगेंड अटैच हैं, कहाँ लिखा हुआ कि मोनोडेंटेट लिगेंड छह और अटैच। ये जितने भी फार्मूले मैंने आपको बताए एक दो तीन चार पांच, पांचों में से कहीं भी नहीं लिख रखा कि छह मोनोडेंटेट लिगेंड अटैच हो तो प्रकाशिक समावयवता दिखा सकता है, बिल्कुल भी नहीं दिखा सकता। ये तो सिमेट्री बनेगी, बढ़िया बैलेंस बनेगा इसका, तो छह लिगेंड जब कोबाल्ट के चारों तरफ इकट्ठे हो जाएंगे। और ये चार मोनोडेंटेट लिगेंड दिखा रखे, ऐसा भी कहीं फार्मूला नहीं है। और ये चार दिखा रखे हैं मोनोडेंटेट, ऐसा भी कहीं फार्मूला नहीं है। सिर्फ ये फार्मूला एक ऐसा है जो इन पांचों में से इस वाले सेकंड वाले फार्मूले को फुलफिल कर रहा। सेकंड वाला फार्मूला कहता है कि केंद्रीय धातु परमाणु के ऊपर तीन बाइडेंटेट लिगेंड अटैच हों। देखो तीन बाइडेंटेट हैं, ऑक्सिलेटो तो बाइडेंटेट लिगेंड होता है, सबको पता है। तो हमारा सही आंसर बना बी। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो आप स्क्रीनशॉट। तो 25 का सही आंसर बी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो जरा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26। 26 में कहा गया है निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक प्रकाशिक सक्रियता प्रदर्शित करता है? प्रकाशिक सक्रियता, भाई प्रकाशिक समावयवता वाले तो बहुत मिल जाएँगे, ये तो प्रकाशिक समावयवता भी नहीं दिखाएगा। अब ये प्रकाशिक सक्रियता दिखा सकता है, ये भी दिखा सकता है और ये भी दिखा सकता है, क्योंकि इसमें बाइडेंटेट लिगेंड है, इसमें तो है नहीं, ठीक है, और इसमें है बाइडेंटेट लिगेंड, देखो इथाइलिन डाइअमीन। तो प्रकाशिक समावयवता दिखाने वाले तो यहाँ बी और सी, बी और डी हैं, ये दोनों प्रकाशिक समावयवता दिखाएँगे, ये बात पक्की है। पर सवाल यह खड़ा होता है कि सर इन दोनों प्रकाशिक समावयवियों में से कौन सा प्रकाशिक समावयवी प्रकाशिक सक्रियता प्रदर्शित करेगा? यानी है तो दोनों प्रकाशिक समावयवी एक दूसरे के, पर इन दोनों में से कौन सा ऐसा है जो समतल ध्रुवित प्रकाश के कंपनों को घुमा देगा? क्योंकि जो समतल ध्रुवित प्रकाश के कंपनों को घुमा देता है ना, ये समतल ध्रुवित प्रकाश के कंपन तल को घुमा देता है, उसे ही कहते हैं कि वही होता है ऑप्टिकली एक्टिव। और जो समतल ध्रुवित प्रकाश के कंपनों को नहीं घुमा पाता उसे तो ऑप्टिकली इनएक्टिव कहते हैं। ध्रुवण अघूर्णक, इन्होंने पूछा है ध्रुवण घूर्णक कौन सा होगा? ध्रुवण घूर्णक इसमें से डी होगा। भाई विपक्ष क्यों नहीं होने का, समपक्ष क्यों होगा? जब सेम ग्रुप सेम साइड हो जाते हैं, जैसे कोबाल्ट है, ये कोबाल्ट है और इसमें दो N S three same side हैं, दोनों N S three same side है, मान लो एक एन एस थ्री इधर है और एक एन एस थ्री इधर है, पता है ना आपको समपक्ष सिस फॉर्म, जब सेम ग्रुप सेम साइड हो। और इथाइलिन डाइअमीन एक तो ये है, दो बॉन्ड बनाएगा, आपको पता है बाइडेंटेट होता है, और एक इथाइलिन डाइअमीन ये है, ये भी बाइडेंटेट है। तो इस तरह का जो कंपाउंड हमारे सामने आएगा ऑप्शन डी वाला, इस कंपाउंड को देखते ही पता चल रहा है कि इसकी सिमेट्री बनी नहीं रही, संतुलन तो इसका बिगड़ा पड़ा। और जब इसका संतुलन बिगड़ा पड़ा तो साफ बात है कि जब किसी केंद्रीय धातु परमाणु के चारों तरफ अटैच जितने भी लिगैंड्स हैं उनका संतुलन बन ना रहा हो, असंतुलित संरचना हो, तो ऐसी असंतुलित संरचना ही समतल ध्रुवित प्रकाश के कंपनों को घुमा देती है। इसलिए इसका सही उत्तर क्या है? सिस फॉर्म है, समपक्ष। ठीक है, चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 में कहा गया है निम्नलिखित में से किसमें समावयवियों की संख्या सबसे अधिक होगी? सबसे अधिक समावयवी किसमें होंगे? देखो इसमें दो बाइडेंटेट लिगेंड हैं और दो हैं मोनोडेंटेट लिगेंड। मतलब इन्होंने ये नहीं पूछा है कि प्रकाशिक समावयवियों की संख्या सबसे अधिक होगी या फिर ज्यामितीय समावयवियों की संख्या सबसे अधिक होगी, इन्होंने पूछा है समावयवियों की संख्या बताओ सबसे ज्यादा किसमें होगी। तो आपको पता है कि ये जो है, ये वाला एग्जाम्पल, ये वाला एग्जाम्पल और ये वाला एग्जाम्पल, ये प्रकाशिक और ज्यामितीय समावयवता तो दिखा ही नहीं सकते। और जबकि इस एग्जाम्पल में आपको प्रकाशिक और ज्यामितीय समावयवता भी देखने को मिलेगी, क्योंकि इसमें दो बाइडेंटेट लिगेंड हैं और दो मोनोडेंटेट लिगेंड हैं। तो इसलिए बाकी समावयवता के साथ साथ प्रकाशिक और ज्यामितीय समावयवता भी प्रदर्शित करने वाला ऑप्शन डी है।
ठीक है, इसलिए सबसे ज्यादा समावयवी आपको ऑप्शन डी में ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसमें प्रकाशिक और ज्यामितीय समावयवता भी आपको देखने को मिलेगी। क्वेश्चन नंबर 28, 28 में कहा गया है निम्नलिखित में से किस जटिल स्पीसीज में डी टू एस पी थ्री संकरण प्रयुक्त होता है? भाई D to S P three संकरण, आप, आप जो है एम एन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखो और उसकी ऑक्सीकरण संख्या के हिसाब से उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या घटाओ और फिर देखो कि ऑक्साइडो या ऑक्साइडो लिगेंड्स जब आते हैं तो कितने इलेक्ट्रॉनों का युग्मन होता है। इसी तरीके से यहाँ कोबाल्ट है, ये ओ छोटा लिखना चाहिए था, ये एफ ई है और ये सी आर है। जब इनके सबके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप one S two, two S two में लिखोगे ना, और उसके बाद लिगेंड्स जब आते हैं तो लिगेंड्स के आने के बाद आप देखोगे कि आपको पता है साइनो या साइनाइडो स्ट्रॉन्ग लिगेंड है ये, एफ ई के आवेश कितना है देखो छह इकाई ऋणावेश है, उधर जाके प्लस का छह हो जाएगा और ये माइनस का तीन उधर पहले से ही है तो प्लस का तीन, एफ ई का ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ प्लस थ्री आएगा और प्लस थ्री ऑक्सीडेशन नंबर आने के बाद छह लिगेंड्स जब आएंगे तो युग्मन तो करेंगे, और युग्मन करेंगे तो क्या होगा कि इसमें अंदर वाले डी कक्षक इस्तेमाल होंगे दो, D to S P three संकरण आपको देखने को मिलेगा इसमें एफ पी ट्रिपल पॉजिटिव में। कौन सा संकरण देखने को मिलेगा? D to S P three, ध्यान रखना बिल्कुल, ठीक है। ऐसा पता क्यों होगा? जब आप एफ ई का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हो, ठीक है, आपने एफ ई का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख दिया, भाई एफ ई का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब भी आप लिखोगे तो क्या आएगा, three D eight four S zero और फोर पी जीरो। एक मिनट रुक जाओ, आप सीधा एफ ई ट्रिपल पॉजिटिव का लिखो या एफ ई का लिखवाऊं। एफ ई का परमाणु क्रमांक तो आपको बताया 26 होता है ना, एफ ई का 26 होता है, one S two, two S two से तो आप चल ही दोगे। मेन चीज ये देखो कि आपके पास थ्री डी में तो आएंगे 6 इलेक्ट्रॉन और फोर एस में आएंगे 2 इलेक्ट्रॉन और फोर पी रहेगा आपका खाली। ये तो होगा एफ ई का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, लिख कर देख लेना आप one S two, two S two में। उसके बाद जब आप एफ ई का यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर कितना आया था, प्लस थ्री, तो एफ ई का जब प्लस थ्री वाला ऑक्सीडेशन नंबर वाला यानी 3 इलेक्ट्रॉन निकालने हैं आपको, 2 तो इसमें से निकाल लोगे और एक इसमें से, तो ये हो जाएगा three D five four S zero और फोर पी जीरो। अब थ्री डी फाइव, एक दो तीन चार और एक पाँच होते हैं ना डी में, एस में एक होता है और पी में होते हैं 3 कक्षक।
अब आप देख लो पांच इलेक्ट्रॉन भरने हैं। अब पांच इलेक्ट्रॉन नॉर्मली जब आप भरोगे एक दो तीन चार पांच एक एक करके भरोगे, पर आपको पता है सामने आने वाला लिगेंड क्या है, प्रबल क्षेत्र लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। तो वो क्या करेगा, इन पांचों इलेक्ट्रॉनों के जोड़े बना देगा। जोड़े पांच, पांचों के तो जोड़े बनने के नहीं, आपका जो है मान लो एक तो जोड़ा ये बन गया, एक जोड़ा ये बन गया, चार के तो जोड़े, एक तो अकेला रह जाएगा, और एक अकेला रह गया तो अब यहाँ डी के कितने कक्षक बचे खाली, दो, तो डी के तो दो कक्षक बचे, डी के बचे दो कक्षक खाली, और एस का एक बचा और पी के बचे तीन। अब टोटल कक्षक कितने हुए, दो तीन और एक चार और दो छह, और देखो छह ही तो साइनाइड आने, एक साइनाइड का इलेक्ट्रॉन, आपको पता है कि हर एक साइनाइड जो है वो एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा देगा, तो एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा तो यहाँ आ जाएगा, यानी एक साइनाइड का, एक का यहाँ आ गया, एक का यहाँ आ गया, एक का यहाँ आ गया, और पांचवें साइनाइड का यहाँ और छठे का यहाँ। तो संकरण क्या हुआ, D two S P three. तो D to S P three आपको इसमें देखने को मिलता है F E C N six minus three में। ध्यान रखना D to S P three संकरण और इस एग्जाम्पल को F E C N six minus three. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल बता रहा हूं कि एग्जाम में आने के चांस बहुत ज्यादा हैं, ठीक है। बाकी सारे क्वेश्चन फ्रेश लेक्चर में आपको बहुत अच्छे तरीके से करा रखे हैं पहले से ही। अगला क्वेश्चन देखो, चलो question number twenty nine. Question number twenty nine में कहा गया है निम्नलिखित में से किसकी ज्यामिति वर्ग समतलीय होगी। भाई वर्ग समतलीय ज्यामिति उसकी होती है जिसमें डी, वर्ग समतलीय ज्यामिति उसकी होती है जिसमें डी एस पी टू संकरण आपको देखने को मिलेगा। अब संकरण कैसे निकालते हैं मैंने आपको बता दिया अभी। जब इन सब में आप निकिल का संकरण निकाल लोगे तो निकिल का संकरण जब आप इसमें निकाल लोगे ना N I C N four minus two, तो इसमें आपको निकिल का संकरण डी एस पी टू मिलेगा, क्योंकि साइनाइड स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, वो पेयरिंग कर देगा, जोड़े बना देगा इलेक्ट्रॉन्स के, तो अंदर का एक डी कक्षक खाली हो जाएगा। तो डी एस पी टू संकरण जब मिलेगा तो इस डी एस पी टू संकरण की ज्यामिति कैसी होती है, वर्ग समतलीय। तो सही उत्तर इसका सी है, ध्यान रखना, ठीक है बेटे। करें अगला क्वेश्चन, चलो अगला क्वेश्चन करते हैं, question number thirty. Question number thirty, तीसवा क्वेश्चन दिया गया है C U N S three whole four two positive संकुल की ज्यामिति है। भाई इसमें जब आप इसका संकरण निकाल लोगे ना तो डी एस पी टू मिलेगा आपको, निकाल के देख लेना, डी एस पी टू मिलेगा। और जब डी एस पी टू मिलेगा तो इसका मतलब डी एस पी टू संकरण की आकृति कैसी होती है, वर्ग समतलीय होती है। तो ऑप्शन ए सही है। कौन सा सही है, ए। नेक्स्ट।
Question number thirty one, question number thirty one में कहा है निम्नलिखित में से किसकी ज्यामिति चतुष्फलकीय है। अब चतुष्फलकीय के बारे में तो आप कक्षा दस से पढ़ते आ रहे। चतुष्फलकीय ज्यामिति या आकृति कौन से संकरण की होती है? sp3 की। तो इनमें से जहां भी संकरण आपको sp3 देखने को मिलता है, sp3 संकरण यहां मिलेगा देखने को N I C L four minus two में, निकाल के देख लेना। Ni का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखो, ठीक है, और फिर ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, माइनस के चार उधर जाके प्लस के चार हो जाएंगे, प्लस टू। उस निकिल में से जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपने लिखा है उसमें से दो इलेक्ट्रॉन निकाल लो, ठीक है, तो आपको संकरण sp3 मिलेगा, यानी डी का कोई कक्षक इस्तेमाल नहीं होगा। और डी का जब कोई कक्षक इस्तेमाल नहीं होगा तो sp3 संकरण आपको देखने को मिलेगा। देखो चार ही तो लिगेंड है, चार ही तो बॉन्ड बनेंगे, और चार बॉन्ड बनेंगे तो संकरण sp3 तो होगा। एक तो एस कक्षक, तीन पी कक्षक, चार कक्षक ही तो चाहिए चार इलेक्ट्रॉनों के जोड़े को, क्योंकि Cl ने हर एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा है, हर एक Cl ने एक एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा दिया होगा। Next question number thirty two, question number thirty two में कहा गया है NiCO4 एवं NiPPS3 whole twice Cl ज्यामिति क्रम से है, दोनों की ज्यामिति। तो जब आप इनकी दोनों की ज्यामिति देखने जाओगे तो आपको पता चलेगा यहां तो संकरण आपको इसका मिलेगा sp3, sp3 संकरण देखने को मिलेगा इसका, निकाल के देख लेना, ठीक है। और इसके अलावा जो दूसरा हमारे पास कंपाउंड है इसमें dsp2 मिलेगा, dsp2, ठीक है। तो जब sp3 संकरण है तो चतुष्फलकीय है और dsp2 है तो समतलीय। तो देखो चतुष्फलकीय और समतलीय कौन सा है, यह है चतुष्फलकीय एवं समतलीय, ऑप्शन बी सही है इसका। संकरण ये निकल जाएंगे आप निकाल के देखोगे तो। अभी यदि मैं हर एक का संकरण आपको निकाल के दिखाऊं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा ये। Question number thirty three, question number thirty three में कहा है F E C N six minus four तथा F E C N six minus three में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बतानी है हमें, ठीक है। तो यदि आप इसमें Fe का ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा, माइनस छः उधर जाके प्लस के छः, प्लस के छः और माइनस के चार प्लस के दो, इसमें तो ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू होगा और इसमें ऑक्सीडेशन नंबर होगा प्लस के तीन, देख लेना निकाल के। माइनस के छः उधर जाके प्लस के छः हो जाएंगे, प्लस के छः माइनस के तीन, प्लस के तीन बचेंगे, प्लस का तीन ऑक्सीडेशन नंबर है। तो आपको Fe डबल पॉजिटिव का हिसाब निकालना है। Fe का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो निकाल के दिखाया था अभी, तो Fe डबल पॉजिटिव का जब आप निकाल लोगे यानी दो इलेक्ट्रॉन निकालने उस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में, तो थ्री डी में तो बचेंगे आपके पास सिक्स, फोर एस आपका खाली पड़ा रहेगा और फोर पी भी खाली पड़ा रहेगा, ठीक है।
और डी में छह इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच, बस इनमें तो है ही नहीं, इसे तो मैं बना ही नहीं रहा। छह इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है। पर यदि यहाँ साइनाइड आ गया, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आ गया, तो ये तो जोड़े बनवा देगा, जोड़े बनवाएगा तो ये एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा तो यहाँ बनेगा, एक का यहाँ, तो यहाँ तो कुछ भी नहीं है फिर तो सारे इलेक्ट्रॉन तो जोड़ों में आ गए हैं, छह थे, तीन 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 जोड़े बन गए दो दो के। इसका मतलब इसमें तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या जीरो है, इस वाले में तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या जीरो है, और उसमें देखो प्लस थ्री, यानी एक इलेक्ट्रॉन और निकालना है, और एक इलेक्ट्रॉन और निकाल लोगे एफ ई थ्री प्लस, एक इलेक्ट्रॉन और निकाल लोगे तो क्या हो जाएगा थ्री डी फाइव, ये तो four S zero four P zero ही रहेगा, और थ्री डी फाइव हो गया तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच इलेक्ट्रॉन है और साइनाइड सामने खड़ा हुआ जोड़े बनवाने के लिए, तो पांच इलेक्ट्रॉनों को सिमटना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच, ये यहाँ आएगा जोड़ा साइनाइड का, यहाँ आएगा, इसी तरह इसमें और इसमें भी आएगा। तो यहाँ तो एक है इलेक्ट्रॉन, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसमें होगा एक, तो जीरो और एक वाला ऑप्शन देख लो आप। मतलब हमने क्या किया है, एफ ई डबल पॉजिटिव और एफ ई ट्रिपल पॉजिटिव के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखे और फिर साइनाइड ने उनका उनके जोड़े बनवा दिए, तो उसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कोई भी नहीं है, इसमें एक है, तो जीरो और एक वाला ऑप्शन देखो, ये है जीरो और एक वाला बी। थर्टी थ्री का सही आंसर क्या है, बी। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं पेपर में, ध्यान रखना, जैसे अभी हम कर रहे हैं फिलहाल अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या। चौंतीसवां क्वेश्चन, चौंतीसवें क्वेश्चन में कहा है F E F six minus three ion एक बाह्य कक्षक संकुल है, यानी एन माइनस वन डी के कक्षक इस्तेमाल नहीं हो रहे, ठीक है। इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या देखो, माइनस का छह उधर जाके प्लस का छह हो जाएगा, प्लस का छह और माइनस का तीन प्लस का तीन, यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर इसका प्लस थ्री आया, यानी एफ ई का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री है, यानी तीन पॉजिटिव इसके ऊपर आवेश है, तीन इलेक्ट्रॉन इसमें से निकालने हैं हमें, तो तीन निकालने हैं तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका थ्री डी में कितना आया था अभी, तीन निकाल के three D five, four S zero और फोर पी जीरो। अब जब बाह्य कक्षक संकुल है, इसका मतलब थ्री डी का तो कोई भी कक्षक इस्तेमाल नहीं होगा, पांच है तो पांचों को ऐसे भर दो, एक दो तीन चार पांच। अब बाह्य कक्षक संकुल इसलिए है क्योंकि एफ नेगेटिव जो फ्लोराइड है आपका लिगेंड, वो स्ट्रॉन्ग लिगेंड नहीं है, उसमें इतनी हिम्मत नहीं है कि इनके जोड़े बनवा दे, तो इसलिए ये सारे अलग अलग पड़े रहेंगे और सारे के सारे अलग पड़े रहेंगे तो पांचों अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपको मिलेंगे। अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी, पांच। तो सही उत्तर देख लो, पांच कौन सा है, ये है।
तो चौंतीसवें का सही उत्तर है डी। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीसवें क्वेश्चन में कहा है निम्नलिखित साइनो जटिलों में, यानी ये साइनाइड वाले सारे कॉम्प्लेक्स हैं, में से कौन सा न्यूनतम अनुचुंबकीय व्यवहार दर्शाता है? न्यूनतम अनुचुंबकीय व्यवहार दर्शाने का मतलब यह है कि जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे कम होगी। अब यह तो साइनाइड तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये तो जोड़े बनवाएगा, पक्की बात है। तो जब आप इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखोगे, ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री, इसका भी प्लस थ्री, इसका भी प्लस थ्री, इसका भी, इसका तो हमने कई बार पढ़ लिया, एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन बचेगा इसमें फिर भी, क्योंकि पांच के जोड़े तो नहीं बनते, चार के तो जोड़े बन जाएंगे, पर एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन यहाँ बचेगा। D to S P three संकरण आपको देखने को मिलेगा। पर यदि इसमें आप इसे देखोगे ना ऑप्शन ए को, तो कोबाल्ट में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन एक भी नहीं बचेगा, और जब एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं बचेगा तो ये प्रतिचुंबकीय होगा, यानी इसमें अनुचुंबकीय गुण है ही नहीं। तो आप लिख सकते हो कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन इसमें जीरो आएंगे, करके देख लेना आप चाहे। और आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जो इसमें साइनाइड लिगेंड है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, वो इलेक्ट्रॉनों के जोड़े बनवा देगा। ठीक है, नेक्स्ट, अगला question, question number thirty six. Question number thirty six में कहा गया है C U C L four minus two, C U N H three whole four plus two संकुल आयनों के लिए सत्य कथन है। सत्य कथन क्या है? आप इनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या देखनी पड़ेगी आपको, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है। इसमें भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपको मिलेंगे और इसमें भी मिलेंगे, क्योंकि स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड नहीं है। तो सही कथन क्या है? दोनों अनुचुंबकीय हैं, अनुचुंबकीय तो होंगे ही जब अयुग्मित इलेक्ट्रॉन दोनों में होंगे। फिर कहा दोनों प्रतिचुंबकीय है, पहला चतुष्फलकीय, दूसरा वर्ग समतलीय है। फिर कहा दोनों में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक है, दोनों रंगीन हैं, दोनों अनुचुंबकीय हैं। अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक नहीं है दोनों में, आप निकाल के देख लेना। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में कहा निम्नलिखित में से किसका चुंबकीय आघूर्ण five point nine two bohr magneton है। ठीक है, देखो अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या देखेंगे, कोई यहाँ उपसहसंयोजक यौगिक नहीं है, कभी आप डर जाओ कि एफ ई ट्रिपल पॉजिटिव का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के बाद हमें इलेक्ट्रॉनों का युग्मन भी कराना पड़ेगा। इसमें कोई कॉम्प्लेक्स कंपाउंड नहीं दिया है, उपसहसंयोजक यौगिक नहीं है। आपको सिर्फ ध्यान ये रखना है कि जब आप F E triple positive ion का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखोगे तो आपको पता है थ्री डी फाइव आएगा।
और थ्री डी फाइव में एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे। हमें इनका युग्मन कराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमारे पास यहाँ कोई upsahsanyojak yogik नहीं है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड नहीं है कि इनकी पेयरिंग कराएँ, हम जोड़े कराएँ, नहीं, उसकी आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ ध्यान रखो कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पाँच है और आप फार्मूला लगा दो यहाँ आघूर्ण का, चुंबकीय आघूर्ण का फार्मूला आपके याद होगा, n into N plus two. N का मतलब अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पाँच है, पाँच इंटू पाँच प्लस दो, पाँच और दो सात पंजे पैंतीस, अंडर रूट पैंतीस। अब छः छिंग तो होते हैं छत्तीस, तो फाइव पॉइंट समथिंग आ जाएगा, five point nine two Bohr magneton. Screenshot लेना चाहो तो ले लो, स्क्रीनशॉट ले लिया। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। थर्टी एट में कहा है निम्नलिखित में से एक अभिविन्यास के लिए चुंबकीय आघूर्ण यानी चक्रण केवल का मान 2.84 बोर मैग्नेटोन है। सही विकल्प है भाई 2.84, ठीक है, 2.84 यानी अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पाँच से तो कमी होनी चाहिए, पाँच से तो कमी होनी चाहिए, दो या तीन से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। चलो देखते हैं, 2.84 बोर मैग्नेटोन है, 2.84 बोर मैग्नेटोन। देखो यदि हम ऑप्शन डी को यहां देखेंगे तो प्रबल क्षेत्र लिगैंड है, यदि डी फोर दुर्बल में होगा तो इसके जोड़े नहीं बनने के, और यदि प्रबल लिगैंड में होगा तो इसके जोड़े बनेंगे। डी में कितने होते हैं? डी में होते हैं, डी में एक दो तीन चार पाँच, और इलेक्ट्रॉन चार हैं, एक दो तीन चार। अब डी टू एस पी थ्री संकरण के लिए दो चाहिए खाली। स्ट्रॉन्ग लिगैंड यदि यहाँ आ गया, स्ट्रॉन्ग लिगैंड इसे यहाँ भेज देगा इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। इनके तो जोड़े बनाने की जरूरत नहीं, इसके तो बनाएगा। एक दो तीन चार पाँच, ये यहाँ तो जोड़ा बन गया, ये भले ही अकेले अकेले पड़े उसे तो दो ही तो कक्षक चाहिए थे खाली डी टू एस पी थ्री संकरण दिखाने के लिए। तो यहाँ अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी आई? दो आई ना, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो आई। और जब अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो आई तो आप फार्मूला लगा सकते हो चुंबकीय आघूर्ण का, n into n into N into N plus दो, एन कितना आया हमारे पास? दो, दो इंटू दो प्लस दो, ये हो जाएगा आपका दो और दो चार दूनी आठ, अंडर रूट आठ, और अंडर रूट आठ तीन तिया तो नौ हो जाएँगे, two point eight four Bohr magneton. तो डी फोर और प्रबल क्षेत्र लिगेंड या प्रबल लिगेंड क्षेत्र में हो, ठीक है बेटे। तो ये 38 क्वेश्चन मुझे आज इस चैप्टर के आपको कराने थे। ये सारे के सारे super duper most important question है, सारे क्वेश्चन आपको जरूर आने चाहिए। इनकी प्रैक्टिस करके जाओ, बार बार करके जाओ बोर्ड एग्जाम में बैठने से पहले। अगला चैप्टर मैं बहुत जल्दी लेकर आऊँगा, ठीक है बेटे। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और best of luck for your board exam. तो thank you very much for watching this video. Okay bye. अपने आंसर बता देना कितने सही आए थे।